हम अपने yt Studio को बार बार अगर ओपन करके देखते हैं तो उससे क्या होता है, क्या उससे हमारे चैनल पर कोई इफेक्ट पड़ता है, या हमारे व्यू डाउन होते हैं, या हमारे सब्सक्राइबर डाउन होते हैं, ऐसा क्या होता है? जी हाँ, आज हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि yt Studio को बार बार खोलने से क्या होता है। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Sanjay Kumar, आप देख रहे हैं sanjaykevideo। दोस्तों अगर आप चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल पे दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। हम yt Studio को खोल के अगर बार बार देखते हैं तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि yt Studio हम खोलें और बार बार ऐसा कुछ हमको परेशानी हो। लेकिन हाँ, एक चीज़ है, एक चीज़ है कि yt Studio किस टाइम नहीं खोलना चाहिए। जी हाँ, yt Studio किस टाइम नहीं खोलना चाहिए, ये पॉइंट है। उस टाइम पर हम लोग yt Studio ना खोल के देखें, वो हमारे वीडियो के लिए ही बेहतर है। वो उसके बारे में हम बताएंगे। अभी फ़िलहाल हम लोग बात करते हैं yt Studio। yt Studio एक ऐसा ऐप है, YouTube हमको yt Studio provide की है उसी चीज़ को देखने के लिए हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं, उसमें बहुत सारे सेटिंग्स करने होते हैं, डिस्क्रिप्शन, टैग, टाइटल सब कुछ लगाने होते हैं, तो हम लोग yt Studio से ही लगाते हैं। तो इस कारण से हम लोग yt Studio बार बार खोल के देखते रहते हैं, तो उससे ऐसा कुछ परेशानी नहीं है, आप yt Studio बार बार खोल के देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ है, जब हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं, जैसे हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं तो वीडियो अपलोड करने के बाद, वीडियो अपलोड कर दिए, उसमें टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन जो भी हमको सेटिंग्स वगैरह करने हो तो हम लोग कर लेते हैं। तो वीडियो अपलोड करने के बाद जब हम उसको पब्लिश कर देते हैं, पब्लिश जब वीडियो हमारी हो जाती है तो वीडियो पब्लिश करने के बाद उसके बाद मतलब करीबन आप एक दो घंटा या जितने देर हो सके आप yt Studio ना खोलें। उससे क्या होता है कि हमारे वीडियो पर इफेक्ट पड़ता है। YouTube का एल्गोरिथम है, कुछ ऐसे चीज़ को पकड़ता है, उसको ऐसा लगता है कि हम अपने वीडियो पर जो वॉच है, जो व्यू है वो हम बढ़ा रहे हैं, यानी हम बार बार जो yt Studio खोल के देख रहे हैं तो वो थोड़ा सा शक के दायरा आता है। इस कारण हम लोग जब वीडियो पब्लिश करते हैं तो उस टाइम हम लोग yt Studio ना खोल के देखें। जी हाँ, आपके वीडियो जब पब्लिश होती है दो तीन घंटा चार घंटा हो जाता है तो उसके बाद आप yt Studio खोल के देख सकते हैं। तो आप अपने दूसरे जीमेल से या आप अपने YouTube में भी, YouTube को भी खोल के आप देख सकते हैं, लेकिन yt Studio को बार-बार उस टाइम खोलने की ज़रूरत नहीं है जब हम वीडियो को पब्लिश करें। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल पे दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।